किसी ने हमसे क्वेश्चन पूछा है, क्या डिफरेंस है digital marketing के और offline marketing के बीच में? सिंपल सी बात, digital marketing के अंदर हम डिजिटली अपनी ऑडियंस तक पहुंच रहे हैं और जो फिजिकल marketing है या फिर offline marketing है वहां पे हम फिजिकली पहुंच रहे हैं। मतलब जहां पे बंदा हमारी चीज़ को छू सकता है, डिजिटल के अंदर वो हमारे प्रोडक्ट को सिर्फ देख सकता है। फेसबुक, अभी यूट्यूब की बात कर रहे हो, वेबसाइट, जो भी आपके फ़ोन के अंदर चीज़ें चल रही है, सारी चीज़ें डिजिटल है। ऑफलाइन जैसे पैम्पलेट हो गया, आप होर्डिंग देखते हो, टीवी पे भी एड्स देखते हो, ये सारे का सारा ऑफलाइन तरीका है। ठीक है, मैं बेसिकली टीवी को हाइब्रिड मान के चलूंगा। तो ये ओल्ड मेथड थे सारे के सारे। अब देखिए, सिंपल सी बात, जो हमने offline marketing करी है सारी की सारी मास marketing है। यहाँ पे हम शॉर्ट गन कर रहे हैं कि भाई हमको फैला दिया, सब लोगों के बीच में डाल दिया, अब कौन लेगा कौन नहीं लेगा हमको कुछ नहीं पता, उसकी वजह से क्या कन्वर्जन आएगा हमको कुछ नहीं पता। मान के चलते हैं हमने पाँच हज़ार रुपये के पैम्पलेट बंटवा दिए, अब हमारे उस पैम्पलेट बंटने की वजह से कितने लोग हमारे पास आए हमको नहीं पता, पैम्पलेट कहाँ पे उसने खोला था नहीं पता, कौन सा पैम्पलेट ज़्यादा चला। मान के चलते हैं पाँच हज़ार के पैम्पलेट छपाए, दस पैसे का एक पैम्पलेट पड़ा, एग्जाम्पल के लिए मान के चल रहा हूँ मैं, तो आपने पचास हज़ार पैम्पलेट बंटवा दिए। अब पचास हज़ार आप एक लोकेशन में तो बंटवाओगे नहीं, आप कम से कम बीस तीस लड़के रखोगे, अलग अलग जगह पे उनको फैलाओगे। अब कौन से लड़के ने ज़्यादा अच्छा काम किया, कौन सी लोकेशन पे ज़्यादा एक्टिव काम आ रहा है, आप कुछ नहीं ट्रैक कर पा रहे, कोई ऑप्शन ही नहीं है आपके पास उस पर ट्रैक करने का। बंदे से भी पूछोगे उसको भी याद नहीं रहेगा, उसको भी इरिटेट कर रहे हो आप। तो डिजिटल में क्या होता है, डिजिटल में आप उसको जहाँ पे ऐड दिखाते हो उसको पता लग जाता है, आप देख सकते हो कि वो कहाँ पे क्लिक करके क्या कर रहा है और वो क्यों आपका प्रोडक्ट नहीं ले रहा है। क्या वो आपकी ऐड देख के क्लिक करके आपकी वेबसाइट पे आ रहा है और वेबसाइट पे ऐड टू कार्ट करके भाग जाता है, आपको वो भी पता लग रहा है। क्या वो खरीद रहा है तो आपको पता लग जाएगा। तो आपको ये भी आइडिया लग जाएगा कि आपकी ऑडियंस कौन-कौन है, कि आपका प्रोडक्ट सिर्फ लड़कियां ही ले रही है, सिर्फ लड़के ही ले रहे हैं, किस लोकेशन की लड़कियां ले रही है, किस लोकेशन के लड़के ले रहे हैं, पूरा आपको डेटा एनालिसिस हो सकता है उसके अंदर, जो कि ऑफलाइन में कभी नहीं होता। प्लस ऑफलाइन में आपको स्टार्ट करना ही पड़ेगा बड़े बजट से। अगर मैं स्टार्टिंग की बात करके चलूँ तो आपको कम से कम हज़ार दो हज़ार रुपये तो लगाना ही पड़ेगा। अगर मैं नॉर्मल पैम्पलेट्स की बात करके चल रहा हूँ तो हज़ार दो हज़ार रुपये के कम से कम, और चार सौ पाँच सौ रुपये लड़का लगेगा जो कि बांटेगा। ये तो आपका मिनिमम कॉस्ट है ना। पर अगर आप फेसबुक एड्स की बात करके चलो तो शायद फेसबुक मिनिमम बजट चालीस रुपये देता है। मैंने इतना कम पे गया नहीं, पहले जब मैंने बच्चों को सिखाने के लिए किया है तो उस टाइम मैंने देखा है मिनिमम चालीस रुपये करता है। तो चालीस रुपये से आप ऐड डेली की शुरू कर सकते हो फेसबुक के अंदर। मैंने फेसबुक एड्स का कोर्स बना रखा है, जाके आप सर्च मार लेना, Intellectual Indies पे पड़ा है। तो सिर्फ चालीस रुपये से आपने ऐड शुरू कर दी और आपको पता भी लग रहा है वो ऑडियंस क्या कर रही है, कितने लोगों तक आपका पैम्पलेट पहुंच रहा है, कितने लोग उस पर क्या कर रहे हैं, आप सब देख सकते हो। इससे बढ़िया क्या लोगे।